Hello and welcome you all, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। दिल्ली के सीएम Arvind Kejriwal अभी ईडी के कस्टडी में हैं, जहां पे इनसे पूछताछ की जा रही है दिल्ली में हुए शराब घोटाले के ऊपर। अब ये कह पाना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है कि इनका कोई इसमें पार्टिसिपेशन स्कैम में था या नहीं था, क्योंकि एक तो ये मामला काफी अपने इनिशियल स्टेज पे है और उसके बाद ये मामला कोर्ट में है। तो जब भी मामला कोर्ट में होता है तो किसी को ये हक नहीं मिलता है कि उसके बारे में कोई भी अपना पर्सनल ओपिनियन दे। लेकिन उसी बीच USA और जर्मनी Bharat के इंटरनल मैटर में वो कमेंट करते हैं, जिसको कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने काफी कड़ी शब्दों में यूएस के इंटरफेरेंस को unacceptable बताया। ये वही यूएस है जिसके पास अपने खुद के हजार प्रॉब्लम्स हैं, लेकिन ये अपने तकलीफ को ना देख के दुनिया भर के मामले में ये दखल अंदाजी करते रहते हैं। और ये किसी भी देश के लिए, खास करके Bharat जैसे डेमोक्रेटिक स्ट्रक्चर वाले देश के लिए, ये बिल्कुल भी एक्सेप्टेबल नहीं होना चाहिए कि हमारे इंटरनल मैटर में यूएस या जर्मनी या और भी कोई देश अपने ओपिनियन को दे बिना फैक्ट को जाने हुए। आज हम इसी के बारे में बात करेंगे और खास करके हम जानेंगे कि क्यों यूएस का Bharat के किसी भी इंटरनल मैटर में इंटरफेरेंस करना unacceptable है। मगर आगे बढ़ने से पहले आपको मेरा एफर्ट पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो वो भी आप मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। इसके पहले कि हम बात करें कि आखिर में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने किस तरीके से यूएस के इंटरफेरेंस को unacceptable बताया, उसके पहले इसी महीने के 26-27 तारीख के बीच में बाल्टीमोर में एक ब्रिज के पिलर से एक कार्गो शिप टकरा जाती है। उसके बाद क्या होता है कि वो पूरा का पूरा जो ब्रिज है वो कोलैप्स कर जाता है। अब कहीं पे भी कोई इंसिडेंट होता है, खास करके अगर कहीं पे कोई ब्रिज कोलैप्स करता है तो वहां पे मासूम लोगों की जान जाती है और इकोनॉमिक डैमेज होता है वो अलग। इस कार्गो शिप में 22 क्रू मेंबर भारतीय थे और दो वहां के लोकल पायलट्स थे। अब कहने का मतलब है कि बाल्टीमोर जो सिटी है वो मैरीलैंड स्टेट में पड़ता है USA का। तो एज पर स्टेट लॉ ये कहता है कि अगर कोई भी कार्गो शिप उस स्टेट में ऑपरेट करते हैं तो लोकल पायलट्स का होना बेहद जरूरी है। अब ये कह पाना मुश्किल है कि जो ये एक्सीडेंट हुआ है ये किसी टेक्निकल ग्लिच के कारण हुआ है कि किसी ह्यूमन बीइंग के कारण हुआ है, ये तो मैटर ऑफ इन्वेस्टिगेशन है। लेकिन जिस तरीके से यूएस के मीडियाज ने बढ़ चढ़कर भारतीयों को अपने कार्टून के फॉर्म में दिखाया और उसके बाद जिस तरीके का कार्टून को बनाया गया है, ये कोई भी कह सकता है कि ये उनका रेसिस्ट माइंडसेट है। और जब तक मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, यानी कि 29 मार्च के दोपहर के 2:30 बजे के आसपास, अब तक मैंने कोई भी स्टेटमेंट कहीं से नहीं देखा है यूएस के किसी भी हाई रैंकिंग official के द्वारा जो मीडिया हाउस को कह रहा है कि आप इस तरीके का कार्टून को रोल बैक कीजिए और माफी मांगिए। क्योंकि जिस तरीके से भारतीय क्रू मेंबर ने एक्सीडेंट के बाद रिस्पॉन्स किया, डेफिनेटली बहुत सारे और भी मासूम लोगों की इसमें जान जा सकती थी। तो इन अ वे जो भी रोल प्ले किया गया क्रू मेंबर्स के द्वारा उस पैनिक सिचुएशन में, वो शायद कोई इमेजिन भी नहीं कर सकता है। तो ये बताता है कि किस तरीके का सिक मेंटालिटी है यूएस के वहां के लोगों का और किस हिसाब से वो बढ़ चढ़कर रेसिज्म को फैलाते हैं। उसके बाद दूसरा आर्टिकल आप देख सकते हैं मार्च 4 2023।
का, लगभग एक साल पुराना, जहां पे यूनाइटेड नेशन का ये रिपोर्ट है और वहां पे साफ और स्पष्ट शब्दों में कहा जा रहा है कि हेटी में जो सिविल वॉर हो रहा है उसके पीछे यूएस के जो वेपन्स है उसका इस्तेमाल हो रहा है, क्योंकि यूएस में वेपन्स खरीदना काफी आसान है और इनफैक्ट यूएस की इकॉनमी का एक बहुत बड़ा जो कंट्रीब्यूशन है वो वेपन से ही आता है। इसलिए भी आप देखेंगे कि दुनिया में कहीं पे भी वॉर होता है तो उसके पीछे एक देश का नाम तो जाने अनजाने में आता ही आता है, वो है यूएस। लेकिन ना तो कभी USA, ना तो कभी वहां के कोई रिस्पॉन्सिबल ऑर्गेनाइजेशन ने ये माना है कि यूएस का जो स्ट्रक्चर है, जो उसका माइंडसेट है, डायरेक्टली और इनडायरेक्टली वही लोग वॉर को प्रमोट करते हैं। तो यूएस के पास ऐसे अपने एक हज़ार से भी अधिक इश्यूज हैं, लेकिन USA को वो सब इश्यूज दिखाई नहीं पड़ते हैं और दुनिया में कहीं पे भी उनको कोई एक मौका मिल जाता है दूसरे कंट्री के इंटरनल अफेयर्स में घुसने का, तो वो उस मौका को जाहिर नहीं करते हैं। क्योंकि दिल्ली में जो लिकर स्कैम हुआ था ये दिल्ली में हुआ था और दिल्ली के जो मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal है, इनके पार्टी के बहुत सारे लोगों का उसमें नाम था। अगेन मैं ये कह दूं बहुत ही साफ साफ कि मैं कोई कोर्ट नहीं हूं, ना ही तो मैं किसी के ऊपर कोई एलिगेशन लगा रहा हूं। जो भी मैं बता रहा हूं ये ऑलरेडी पब्लिक डोमेन में अवेलेबल है, तो इस चीज को आप भी जाके पढ़ सकते हैं। क्योंकि मामला कोर्ट में है इसलिए किसी के पास ये अधिकार नहीं है कि आप किसी को जाके अक्यूज्ड अपने मन से बना दें या विक्टिम किसी को आप बना दें। तो क्योंकि ये जो पूरा शराब मामला था ये दिल्ली से रिलेटेड था और आम आदमी पार्टी के बहुत सारे लोगों का इसमें नाम था, तो कहीं ना कहीं ईडी को ऐसा लगता है कि वो दिल्ली के जो सीएम है उनसे भी पूछताछ वो करे ताकि और भी जो प्रोसेस है इन्वेस्टिगेशन का उसको आसान बनाया जाए। अब जैसे ही ईडी ने Arvind Kejriwal को अरेस्ट किया, वैसे ही यूएस के State Department के जो स्पोक्स पर्सन है उनके द्वारा ये कहा जाता है कि वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से ये उम्मीद करते हैं कि फेयर, ट्रांसपेरेंट और टाइमली लीगल प्रोसेस को फॉलो किया जाए। इनका कहने का मतलब था कि क्योंकि सेंटर में सरकार किसी और पार्टी की है और जो दिल्ली में जो पार्टी है उन दोनों के बीच में रिलेशन अच्छे नहीं है, तो यूएस के जो डिपार्टमेंट ऑफ स्पोक्स पर्सन का कहने का इन अ वे मतलब ये था कि किसी भी तरीके से जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो अपने एजेंसी का गलत इस्तेमाल ना करे इस मामले में। और उसके पहले भी जर्मनी के फॉरेन मिनिस्ट्री के द्वारा कमेंट किया गया था Kejriwal जी के अरेस्ट में, जहां पे इन अ वे हमें ये बताया जा रहा था कि Bharat डेमोक्रेटिक स्ट्रक्चर को और जुडिशरी के जो इंडिपेंडेंस है उसको फॉलो करे और किसी भी तरीके का जो गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन है उसका नाजायज इस्तेमाल ना करे। उसके बाद हमारे Ministry of External Affairs की तरफ से एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग लहजे में ये बताया जाता है USA को, और इनफैक्ट उनके जो डिप्लोमेट्स थे उनको भी समन किया जाता है और उनसे उनसे बातचीत की जाती है और ये बताया जाता है कि जो भी हो रहा है Bharat में ये एक due process को फॉलो करके हो रहा है और किसी भी देश को ये हक नहीं मिलता है कि वो Bharat के इंटरनल अफेयर्स में दखल अंदाजी करें। क्योंकि Bharat में लोकसभा के चुनाव होने जा रहे हैं इसलिए दो मेजर ओपोनेंट्स है, एक बीजेपी है, दूसरा कांग्रेस है। बीजेपी ये साबित करती है कि वो सबसे अच्छी पार्टी है, कांग्रेस ये साबित करती है कि वो सबसे अच्छी पार्टी है। और जो भी पॉलिटिकल पार्टी कहीं पे भी जो सत्ता में होते हैं वो कुछ एक सर्टन परसेंटेज तो अपने पावर का मिसयूज।
करते ही करते हैं। उसी के तहत कांग्रेस के द्वारा ये कहा गया था कि उनके पार्टी का जो bank accounts है उसको फ्रीज कर दिया गया है। तो इन सब मामलों के बारे में भी यूएस के जो State Department के स्पोक्स पर्सन है उनका कमेंट आता है और वो बार बार Bharat को ये बताते हैं कि जो लीगल प्रोसेस है या जो जुडिशरी का इंडिपेंडेंसी है उसको किसी भी तरीके से कोई नुकसान नहीं पहुंचना चाहिए और वो लोग बहुत ही क्लोजली Bharat में जो घटना घट रहे उसको वो मॉनिटर कर रहे हैं। उसके बाद हमारे Randhir Jaiswal सर, जहां पे वो कहते हैं कि Bharat रूल ऑफ लॉ से चलता है और ये रूल ऑफ लॉ सबके ऊपर एप्लीकेबल होता है, और जैसा कि यूएस एक डेमोक्रेटिक स्ट्रक्चर को फॉलो करता है वैसे ही Bharat भी एक डेमोक्रेटिक स्ट्रक्चर को फॉलो करता है जहां पे जुडिशरी एक इंडिपेंडेंट बॉडी होती है। तो इन अ वे हम ये कह सकते हैं कि जो भी रिप्लाई दिया गया है Ministry of External Affairs के द्वारा यूएस को, वो एक काफी अच्छा रिस्पॉन्स है। और मैं एक बात बहुत ही साफ कर दूं कि आप किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को सपोर्ट या अपोज करते हैं वो आपका पर्सनल ओपिनियन होता है, लेकिन जब मैटर देश का होता है तो इसमें हम कोशिश करें कि कोई भी देश Bharat के इंटरनल अफेयर में ना घुसे और जो भी मसला है Bharat में वो हम खुद अकॉर्डिंग टू रूल हम उसको फॉलो करें और सॉल्व करने का प्रयास करें। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफ़ी चाहूँगा। मैं चाहूँगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, good bye.